दीप मॉर्निंग। छुट्टी के बाद तो लौटे आपको दो दिनों का समअप करना है बुधवार का और गुरुवार के प्रदर्शन का।
एब्सोल्युटली
तो क्या हुआ है एग्जैक्टली, कहाँ रखनी नज़र?
एक तरह से अच्छा ही है कि कल हमारे लिए छुट्टी थी क्योंकि बुधवार शाम को अमेरिकी बाजारों में सुस्ती थी बट उसके बाद कल शाम को हम्म। वापस आपको बढ़िया एक्शन बनते हुए दिखा है। तो दो दिनों से आप वैसे कह सकते हैं कि global markets में अमेरिकी बाजारों में थोड़ा मिला जुला एक्शन आपको होते हुए दिख रहा है। कह सकते हैं कि global market में आपको होते हुए दिख रहा है। बुधवार के दिन हमने देखा कि डाउ में नरमी थी, हल्की नरमी थी, सत्तर अंक की फिसला था डाउ। जब हमारे बाजार बंद हो रहे थे तो सुस्ती के संकेत उस समय आ रहे थे, तो उस हिसाब से ही एक्शन हुआ। नैस्डैक जो जब हमारे बाजार गिर रहे थे वहाँ पर ज्यादा नीचे था, वो एक्चुअली पॉजिटिव टेरिटरी में बंद हुआ, एक चौथाई परसेंट ऊपर हुआ। बट नेट नेट दो दिनों से नैस्डैक और डाउ दोनों मिले जुले आपको ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। तो सत्तर अंक परसों शाम फिसलने के बाद कल शाम डाउ पर आपने पौने तीन सौ अंकों का बढ़िया उछाल देखा है और डेज हाई पर आपको डाउ बंद होते हुए दिखा है। वहीं नैस्डैक सीमित दायरे में रहा और एकदम फ्लैट कल आपको बंद होते हुए दिखा। बट डाउ पर स्पेशली इकोनॉमी से जुड़े स्टॉक्स, स्पेशली बैंकिंग शेयर्स पर आपने बढ़िया एक्शन आते हुए देखा है। दो तीन फैक्टर्स हैं जिसकी तरफ से अमेरिकी बाजार का ये जो मूवमेंट है वो इन्फ्लुएंस होते हुए दिखा है। एक तो जो हम बात कर रहे थे बुधवार शाम को यूरोपियन सेंट्रल बैंक के सेंट्रल बैंकिंग फोरम में हमने देखा था फेड चेयरमैन का बयान दिया, उस पर एक बाजार का रिएक्शन आया। और फिर कल हमने देखा कि कई सारा इंपॉर्टेंट डेटा अमेरिकी बाजारों में आते हुए दिखा है जिसकी तरफ से बाजार ने आपको पॉजिटिव रिएक्शन दिया है। तो सबसे बड़ा फैक्टर जो फेड ने स्ट्रेस टेस्ट करा था बैंक्स पर, हमें याद है मार्च महीने में जो बैंकिंग संकट चल रहा था उसकी वजह से global markets में कितना बुरा हाल हुआ था। उसके बाद US fed ने 23 बड़े बैंक्स पर स्ट्रेस टेस्ट किया और सारे बैंकों ने इस स्ट्रेस टेस्ट को पास कर दिया है, पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको आते हुए दिखे। तो यहां से बाजार ने राहत दी कि चलिए एटलीस्ट बैंकिंग सेक्टर के कैपिटल सिचुएशन में इस समय कोई प्रॉब्लम नहीं है और सारे 23 बैंक इस स्ट्रेस टेस्ट में पास हो गए। तो बैंकिंग शेयर्स में आपने बड़ा उछाल देखा है। गोल्डमैन सैक्स तीन परसेंट ऊपर था, जेपी मॉर्गन साढ़े तीन परसेंट ऊपर था, वेल्स फार्गो में साढ़े चार परसेंट की आपने तेजी देखी है। तो यहां से तो बाजार को अच्छे संकेत कल आते हुए दिखे। दूसरा, साप्ताहिक बेरोजगारी दावे जो पिछले कुछ हफ्तों से हम देख रहे थे बढ़कर आ रहे थे, कल आपको 20 महीनों में सबसे बड़ी गिरावट दिखाते हुए दिखे हैं। तो वापस ये जो गिरावट आई साप्ताहिक बेरोजगारी दावों में, ये दिखा रही है कि लेबर मार्केट में अभी भी स्ट्रेंथ है। अगले हफ्ते हमें ऑफकोर्स जॉब्स डेटा आते हुए दिखेगा तो वहां पर बाजार ज्यादा रिएक्शन देंगे, बट यहां से भी बाजारों ने एक अच्छा संकेत दिया है। तीसरा फैक्टर जो इनका जीडीपी डेटा है Q1 का ऑलरेडी आ चुका है, रिवाइज्ड वर्जन आ चुका है, फाइनल जीडीपी डेटा आपके लिए कल आते हुए दिखा और यहां पर हमने देखा कि 1.3 परसेंट से बढ़कर ये 2 परसेंट किया गया, तो बहुत ही बड़ा उछाल था। मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये 1.3 परसेंट का 1.4 परसेंट हो गया है, बट ये सीधा रिवाइज होकर 2 परसेंट आते हुए दिखा। तो इकोनॉमी में जो स्ट्रेंथ है वो आपको क्लियरली दिख रही है। आपको याद होगा जब हम बुधवार सुबह भी बात कर रहे थे तो उससे पहले जो अमेरिका में तीन इंपॉर्टेंट डेटा आए थे, तीनों ही काफी पॉजिटिव रहे थे। कल भी जितना भी डेटा आया है वो काफी पॉजिटिव रहा है। तो बाजार इसे अच्छी तरह से ले रहा है कि चलिए आगे रेट हाइक्स तो होने वाली हैं, बट जो इकोनॉमी की स्ट्रेंथ है वो लगातार डेटा में आपको बरकरार दिख रही है।
रेट हाइक की बात करें तो फेड चेयरमैन साहब ने क्लियरली ईसीबी फोरम ने कहा है कि देखिए हमारा टारगेट है इन्फ्लेशन को दो परसेंट पर लाना और जब तक ये इन्फ्लेशन दो परसेंट पर नहीं आता तब तक हम अपने इस अग्रेसिव पॉलिसी पर बने रहेंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि दो परसेंट इन्फ्लेशन ना ही इस साल आएगा और अगले साल भी आने की संभावना कम है, यानी कि जो टारगेट फेड लेकर चल रहा है इन्फ्लेशन के उससे तो काफी दूर है और उन्हें लग रहा है कि काफी समय तक ये अग्रेसिव पॉलिसी बनी रहेगी। तो ऑल इन ऑल बाजार क्लियरली तैयार है अगले महीने जुलाई में फेड हाइक के लिए। 86 परसेंट लोग मान रहे हैं कि एक चौथाई परसेंट से ब्याज दरें बढ़ेंगी, यही कुछ समय पहले पचहत्तर परसेंट का टारगेट था। और इनकी जो बॉन्ड यील्ड है वो भी बढ़कर आई है 3.8 परसेंट के ऊपर, इनफैक्ट 3.85 परसेंट के पास आपको आती हुई दिख रही है। आज पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर डेटा भी आने वाला है, इंपॉर्टेंट डेटा रहता है जो फेड ट्रैक करता है, देखते हैं यहां से भी क्या संकेत मिलेंगे। बट डेटा जो अब तक आ रहा है इकोनॉमी का वो काफी मजबूत है यूएस का। यूरोप में देखें तो यहां पर आपको कल सुस्त चाल आती हुई दिखी है। कमोडिटी बाजार में भी बड़ा एक्शन है क्योंकि इतने सारे डेटा के बाद डॉलर इंडेक्स उछलकर 103 के पार है, दो हफ्ते की ऊंचाई पर है, जिसकी वजह से कमोडिटीज में सुस्ती है। हालांकि कच्चा तेल कल थोड़ा ऊपर है बट रेंज में ही है, चौहत्तर डॉलर के आसपास आपको ब्रेंट ट्रेड करते हुए दिख रहा है। सोना साढ़े तीन महीने के निचले स्तर पर है। बेस मेटल्स में गिरावट कल गहराती हुई दिखी है। कॉपर एक महीना तो जिंक ढाई हफ्ते के निचले स्तर पर आ गया है। एग्री कमोडिटीज में भी आपने भारी गिरावट देखी है। तो डॉलर मजबूत हो रहा है और अमेरिका का डेटा काफी मजबूत आते हुए दिख रहा है। डाउ पर भी कल अच्छा एक्शन दिखा है।